हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमस्कार दोस्तो यूर हेल्थ डॉक्टर में आपका एक वर्फिर से इस स्वाकत है दोस्तो सर्दी में गुडवाली चाय पीने से होती है ये जवर्दस फायदे आईए जानते हैं सर्दी के दिनों में चाय पीना सबको पसंद होता है क्योंकि चाय शरीर को गर्म करती है जैसे शरीर की कमपन बंद हो जाती है शरीर में बहुत ही ज़्यादा गर्मी आ जाती है शर्दियों में चीनी वाली चाए छोड़कर यदि आप गुड़ वाली चाए पीते हैं तो इससे सरीर को बहुत ज़्यादा फायदे मिलते हैं आईए जानते हैं गुड़ वाली चाई पीने के क्या क्या जबर्दस्त फायदे होती है दोस्तो सर्दी के दिनों में खासी जुखाम और कफ जैसे बीमारियां बहुत जल्दी ही लग जाती है गुड़ की तासिर गर्म होती है इसलिए गुड़ वाली चाय पीने से सर्दी जुखाम से तुरंतर रात मिलती है और ठंड से रात मिल जाती है ठंड में जोडों के दर्द की समस्या भी लोगों में बढ़ जाती है यदि आपको भी जोडों की समस्या है तो सर्दी के मौसम में गुड़ की चाय पीनी चाहिए आप चीनी की चाय ना पीए गुड़ की चाय पीनी से आपकी मास पेसियां और हड़ियां बहुत मजबूत होंगी सर्दी के मौसम में भूग यदी वेक्ति को कम लगती है तो गुड का सेवन करना चाहिए गुड का सेवन पाचन सक्ति को मजबूत करता है जिससे भूग लगने लगती है और वजन कंट्रोल रखने में ये बहुत मददगार होता है तो दोस्तों गुड़ को सर्दी के मौसम में ही जादा खाया जाता है क्योंकि इसकी तासीर गरम होती है इसलिए इसे गरमी में कम खाया जाता है यदि आप भी इन सभी परिशानियों से पीड़ी थे तो आप गुड़ का सिवन जरूर करें वैसे भी खाना खाने के बाद गुड़ का थोड़ा सा टुकड़ा खा लेना चाहिए इस से खाना जल्दी पचे जाता है और पाचन सकती बढ़िया बनी रहती है तो दोस्तों हमें उमीद है कि आज की जानकारी आपको बहत पसंद आई होगी यदि आज की जानकारी आपको पसंद आये तो आप इसको अदेख जादी के लाइक और शेयर करना ना भूले और इसी प्रकार की वीडियोज देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब करने के साथ ही भगल वाले गंटी के बटन पर गलिक करना ना भूले धन्न वाइ